हेलो फ्रेंज अश्र रखते हो अग्सा बच्छोंगे हाजी रोगों एक न्यू गेमप्ले पुटिक के साथ तो फ्रेंज आज हम यहाँ पर इंडरेंट क्रॉसिंग तीरी गेमप्ले में यारपोर्ट एरिया पे हैं और फ्रेंज अब यहाँ पर देख सकते हो सामने है इस ट्रेक पे वो सीधा निकल जाएगा तो यहाँ पर हमें ट्रेन को रोकना पड़ेगा वो भी सिगनल चेंज करके तो फ्रेंज आप यह पर देख सकते हो यह जो सिगनल इंडिकेशन बॉक्स है यहाँ पर दोनों ट्रेक का सिगनल फिलल के लिए लाल है मतलब अभी कोई नहीं आएगा तो अब हमें यहाँ पर ट्रेन आने से पहले एक काम करना पड़ेगा ट्रेन को रोकना पड़ेगा तो इसलिए सामने जो सिगनल है उसको चेंज करना पड़ेगा तो यहाँ पर हमारा गारी जी साइट से जा रहा है यह ट्रैक नमर वान है और दूसरा साइट का track 2 है तो track number 1 पे जो train आएगा उसको हम रुकेंगे तो देखो friends यहाँ पर already green signal हो रखा है तो भाई चलो इसको करते है यहाँ पर change और भाई अब जो signal है यह हो जाएगा लाल कर दिया हमने ठीक है भाई तो train को तो अब यहाँ पर रुकना पड़ेगा तो हमारा पहला कम यह प वाई gate के सामनी यह पर बहुत सरा गारी आ चुका है और यह सब बहुत गुस्से में है भाई मतलब बहुत देट से gate को हमने यह पर बंद रखा है भाई ठीक है बाद में खोले देंगे और यह काम पहले हो जाए ठीक है उसके बाद तो दूर से हमें दिखा देबाए साइज गुर्स ट्रेड है तो यहां पार गुर्स ट्रेड का जो कोच ए वो तो बहुत ज्यादा होता है तो साइड लगता है इसका जो लास्ट कोच है ना यह लेबल क्रॉसिंग को पार करके और थोड़ा पीछे का तरफ होगा तो यहाँ पार इंतजर करता है और ट्रैक 2 के यहाँ पार साइड में कोई ट्रेन तो फिलाल के लिए हमें देखने को नहीं मिल रहा है पार ट्रैक का जो सिगनल है ग्रीन है यह देखो फ्रेंज ट्रेन एराइब्ड हो चुका है गारी थोड़ा इंतजर कर जाओ भाई यहाँ पार तो यहाँ पार हम एक ट्विस्ट करेंगे ट्रेन का जो लास्ट कोच है यानि की गार्ड भेन उसको हम करेंगे यहाँ पार डिकपिल बाकी कोचे से अलग कर देंगे और दूसरा ट्रेन का जब लोकोमोटी भी आपर आएगा उसके साथ ये सिंगल गार्ड भेन को हम कपलिंग करने का कुशिश करेंगे और देखते हैं क्या होता है रिजल्ट पर फिलाल के लिए ये देखो गूर्ट स्ट्रेन भाई जल्दी रुख जाओ यहाँ पर और यहाँ सही है और हमारा गूर्ट स्ट्रेन यहाँ पर पूरी तरह से रुख चुका है तो अब हम जाएंगे लास्ट कोच के तरफ चलो चलो गूर्ट स्ट्रेन का गार्ड भेन आ चुका है सामने और इसको करते है अब हम यहाँ पर डिकापिल चलो डिकापिल हो चुका है तो सिधा आब हम जाएंगे signal post के पास क्योंकि ये जो signal था ये तो हमने लाल कर दिया था पहले train को रोकने के लिए तो फिट से हमें यहापर signal को change करना पड़ेगा और train यहापर departure कर लेगा पर good train को यहापर पता ही नहीं चलेगा भाई पीछे से जो एक ट्रेन आ रहा है अभी तो उसके आगे यह सब काम हमें करना पड़ेगा भाई चलो चलो जल्दी चलो और पीछे से जो ट्रेन आ रहा है अभी इसी ट्रेक पे उसका स्पीड यहापर दिमर आएगा क्योंकि उसके आगे यहापर good train और इसी ट्रेक पे है प्लेस पे यानि की रेलोई लेवल क्रॉसिंग गेट के पास जहाँ पार हमारा डिक अपेल गार्वेन है चलो जल्दी चलो और इस भीच पीछे से आड़ा है एक ट्रेन बैक साइट सी यह दो फ्रेंस फीट से वाइक से में लोकोमोटिक के साथ आड़ा है ट्रेन बाई आएसे ब्लकुछ का ट्रेन है ठीक है तो गारी को यह पार जिल्दी से पाक कर देता हो बाई ओ भाई गारी को यह अपार धक्का मारके साइट कर दिया लोकोमोटिव और यह देखो फ्रेंस काप्लिंग प्रोसिस जो है यह अपार नहीं हुआ पर लोकोमोटिव यह जोड से धक कमाड़ ठेखा है इम गार्वेन को तो गार्वेन जो है अभी सिधा निकल जा रहा है यह देखो जो ट्रेन है पिछे पिछ पिछए पिच्छ आ रहा है पर ट्रेन का प्रह स्पीड द्रा खास नहीं आई जैबर ठीक है डीरल में नहीं हुआ हुई पर कप्लिंग प्रोसेश जो है यहाँ पर ठीक तरह से नहीं हुआ गार्ड भेन और लोकोमोटिक के बीच में यहाँ बहुत स्पेस है तो भाई ठीक है कोई बात नहीं फिलाल के लिए हमारा गार्ड भेन जाननी होड़ा है विदाउट लोकोमोटीव ठ पर पर ठीक है यहाँ पर कॉंडिशन जो है ठीक हो चुगा है फिट से लाल हो चुगा है यह जो ट्रेन है यह रुख चुका है भाई हमारा गार्ड भेन जाननी तो अब भोड़ा है तब तक आप इस वीडियो के लाइक करके मेरे चैनल को जल्दी से स्ब्सक्राइब कर लो ऐसा गेंप्ले को वीडियो में डालता रहता हूं बहुत जल्मी लेंगे दूसरा गेंप्ले वीडियो के साथ थैंक्यू